Hello hello and welcome everyone, welcome back to the channel. तो क्या हाल है जी, मौज मस्ती हो रही है कि नहीं? कोई दिक्कत परेशानी हो तो अपने बड़े भैया को कमेंट कर दो, सब कुछ सारी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन यहाँ पे हम ट्राई करेंगे आपको पहुँचाने का, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो चलो आज हम पढ़ने वाले हैं एक ब्यूटीफुल अमेजिंग स्टोरी, Mithaiwala. ईयरफोन लगाओ, चिल मार के बैठो और मस्त कहानी सुनो यार, ठीक है। टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी, कोई दिक्कत परेशानी हो अपने बड़े भैया को बताओ। तो चलो कहानी आज की शुरू करते हैं। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं सो दैट आपको भी इजी रहे देखने में। हाँ परफेक्ट, दिख रहा है ना? नहीं दिख रहा है तो कोई दिक्कत नहीं, चलो बाकी सुनते रहो, आराम से कहानी सुनो। बहुत ही मीठे स्वरों के साथ वह गलियों में घूमता हुआ कहता, बच्चों को बहलाने वाला खिलौने वाला। इस अधूरे वाक्य को वो ऐसे सॉरी इस अधूरे वाक्य को वो ऐसे विचित्र किंतु मादक मधुर ढंग से गाकर कहता कि सुनने वाले एक बार अस्थिर हो उठते। मतलब वो इतने प्यार से इतने अच्छे से कहता था कि सुनने वाले एकदम एक्साइटेड हो जाते। उसके स्नेहा और क्या स्नेहाभिशक्ति कंठ से फूटा हुआ गान सुनकर निकट के महानों में हलचल मच मकानों में हलचल मच जाती। मतलब जब वो अपने इतने सुंदर गले से कोई भी गाना गाता तो ऐसा लगता आसपास के घरों में हलचल मच जाती। छोटे छोटे बच्चों को अपनी गोद में लिए युवतियां चिकों को उठाकर छज्जों पर नीचे झांकने लगती। अब छोटे छोटे बच्चों को अपनी गोद में लिए यंग लड़कियां अपनी छतों से झांक कर देखने लगती, कौन आया कौन आया। गलियों और उनके अंतव्याप अंतव्यापी छोटे छोटे उद्यानों में खेलते और इठलाते हुए बच्चों का झुंड उसे घेर लेता और तब तक वह खिलौने वाला वहीं बैठकर खिलौने की पेटी खोल देता। तो ये सिंपल क्या सीन है? सीन ये है कि जब भी किसी पुरानी गली, पुराने टाइम की बात है, गलियों में खिलौने वाला आता था तो क्या होता था, सब लोग एकदम हलचल मच जाती थी, लोग देखने लगते थे और बच्चे तो एकदम उन्हें घेर के खड़े हो जाते थे। बच्चे खिलौने देखकर पुलकित हो उठते, यानी कि खुश हो उठते। वे पैसे लाकर खिलौने का मोल भाव करने लगते कि भैया इतने में दे दो, इतने में दे दो। पूछते इसका दाम क्या है, अच्छा और इसका और इसका, है ना, इचका इचका, मतलब प्यार से वो बच्चे बोलते हैं ना, इचका क्या दाम है, ऐसे पूछते हैं। खिलौने वाले बच्चों को देखता और उनकी नन्ही नन्ही उंगलियों से पैसे ले लेता और बच्चों की इच्छा अनुसार उन्हें खिलौने दे देता। खिलौने लेकर फिर वे बच्चे उछलने कूदने लगते और तब फिर खिलौने वाला उसी प्रकार गाकर कहता, बच्चों को बहलाने वाला खिलौने वाला। सागर की हिलोर की भांति उसका यह मादक गान गली भर के मकानों में इस ओर से उस ओर तक लहराता हुआ पहुंचता और खिलौने वाला आगे बढ़ जाता। समझ रहे हो? अब मतलब वो उन बच्चों को दे देता और आगे बढ़ जाता है। राय विजय बहादुर के बच्चे भी एक दिन खिलौने लेकर घर आए। अब स्टोरी शुरू होती है। तो राय विजय बहादुर एक आदमी है जिनके बच्चे एक दिन खिलौने लेकर घर आए। वे दो बच्चे थे, चुन्नू और मुन्नू। अब चुन्नू और मुन्नू जो थे वो अपने घर खिलौने लेके आए थे।
चुन्नू जब खिलौने लाया, खिलौने ले आया तो बोला, मेला गोला कैसा चुंदल है। मतलब बच्चे कैसे बोलते हैं कि मेला गोला कैसा, गोला मतलब घोड़ा, मेरा घोड़ा कैसा सुंदर है। और मुन्नू बोला, और देखो मेला कैसा, क्या लिखा है, चुंदल है। मतलब दोनों ने घोड़े लिए थे। अब बताओ, मेरे को भी पढ़ने में हंसी आ रही है कि दोनों छोटे छोटे बच्चे हैं, वो कैसे बोलेंगे, ऐसे तो बोलेंगे। अब दोनों अपने हाथी घोड़े लेकर घर भर में उछलने लगे। इन बच्चों की माँ रोहिणी कुछ देर खड़े खड़े उनका खेल निहारती रही, मतलब निरखती रही, मतलब देखती रही। अंत में दोनों बच्चों को बुलाकर उसने पूछा, अरे ओ चुन्नू मुन्नू, ये खिलौने तुम्हें किसने दिए? मुन्नू बोला, कितने में दिए? तो मुन्नू बोला, दो पैसे में खिलौने वाला दे गया है। रोहिणी सोचने लगी, इतने सस्ते कैसे दे गया, कैसे दे गया है ये तो वही जाने, लेकिन दे तो गया ही है, इतना तो निश्चय है। एक ज़रा सी बात ठहरी। रोहिणी अपने काम में लग गई। फिर कभी उसे इस पर विचार करने का की आवश्यकता भी नहीं, मतलब उसको कभी नहीं लगा कि ये इतनी ज़रूरी बात है, पर उसने बस सोचा था कि इतने सस्ते में दे कैसे रहा है। अब छः महीने बाद नगर भर में दो चार दिनों से एक मुरली वाले, मुरली क्या होता है पता है ना आपको, बांसुरी बजाते हैं, मुरली वाले के आने का समाचार फैल गया था। लोग कहने लगे, अरे भाई वाह, मुरली बजाने में वह एक ही उस्ताद है, मुरली बजाकर गाना सुनाकर वह मुरली बेचता भी है, सो सो भी दो दो पैसों में, मतलब दो दो पैसों में एक ऐसा बंदा आया है जो मुरली बेचता है शहर भर में, वो भी बड़ा अच्छा गा के। भला इसमें उसे क्या मिलता होगा, मेहनत भी तो ना आती होगी, मतलब इतने में तो जितनी वो मेहनत करता है वो भी पैसे नहीं आते होंगे। सिंपल सी बात यह है कि इतने कम पैसों में ये सब शहर में लोग कहाँ से बेच रहे थे। एक व्यक्ति ने पूछ लिया, कैसा है वह मुरली वाला, मैंने तो उसे नहीं देखा। उत्तर मिला, उम्र तो उसकी अभी अधिक नहीं होगी, यही तीस बत्तीस साल होगा, दुबला पतला मेरा गोरा युवक है, बीकानेरी रंगीन साफा बांधता है, मतलब साफा बांधता है, यानी कि वो बांधते हैं ना अंगोछा, अंगोछा कहते हैं इसको, है ना, तो वही साफा बांधता है। अरे वही तो नहीं जो पहले खिलौने बेचा करता था? क्या वो पहले खिलौने भी बेचा करता था? तो मतलब ये वही इंसान था जो पहले इतने सस्ते में बच्चों को खिलौने दे दिया करता था, अब इसने, अब ये क्या बेचता है, मुरलियाँ। हाँ, जो आकार प्र, आकार प्रकार तुमने बतलाया उसी प्रकार का वो भी था, वो वही होगा, पर भाई वह है एक उस्ताद, मतलब उसने बताया वो भाई उस्ताद आदमी है। प्रतिदिन इस प्रकार उस मुरली वाले की चर्चा होती, प्रतिदिन नगर की प्रत्येक गली में उसका मादक मृदुल स्वर सुनाई पड़ता। बच्चों को बहलाने वाला मुरली, मुरलिया वाला, मतलब उसने अब अपना नया गाना बना लिया था, खिलौने वाले से मुरलिया वाला बन चुका था। रोहिणी ने भी, रोहिणी कौन थी, उनकी वाइफ, उन बच्चों मुन्नू की मम्मी, रोहिणी ने भी मुरली वाले का यह स्वर सुना, उसने गाना सुना। तुरंत ही उसे खिलौने वाले का स्मरण हुआ है, उसको याद आ गया खिलौने वाला। उसने मनी मन में कहा, खिलौने वाला भी इसी तरह का गा गा कर खिलौने बेचा करता था। रोहिणी उठकर अपने पति विजय बाबू के पास गई, जरा उस मुरली वाले को बुलाओ तो चुन्नू मुन्नू के लिए ले लूँ, क्या पता यह फिर इधर आए ना आए।
वे भी जान पड़ता है पार्क में खेलने निकल गए हैं, है ना बच्चे। विजय बाबू एक समाचार पत्र पढ़ रहे थे। उसी तरह उसे लिखे लिए हुए वे दरवाजे पर गए, आकर मुरली वाले से बोले, क्यों भाई किस तरह देते हो मुरली? मतलब पूछते ना, अरे भाई कितने में दे रहे हो। अब किसी की टोपी गली में गिर पड़ी, किसी का जूता पार्क में ही छूट गया और किसी की सोथनी यानी कि पजामा ही ढीली होकर लटक आई है। इस तरह दौड़ते हाँफते हुए बच्चों का झुंड आ पहुंचा। मतलब बच्चे ऐसे भाग रहे थे, किसी की पैंट खिसक गई, किसी का कुछ हो रहा है, इतनी तेज। एक स्वर में सब बोल उठे, अम्बी अम्बी लेंदे मुल्ली और अम्बी लेंदे मुल्ली। मतलब क्या? मतलब यह है कि हम भी लेंगे मुरली, हम भी लेंगे मुरली। मतलब छोटे छोटे बच्चे, एकदम छोटे छोटे, तो वो कैसे ऐसी तो चिल्लाते हैं, हम भी लेंगे हम भी लेंगे, तो वही हम भी लेंगे मुरली, है ना। अब मुरली वाला हर्ष गदगद हो उठा, मतलब वो एकदम खुश हो उठा, बोला सबको देंगे भैया, लेकिन ज़रा रुको, ठहरो, एक एक को देने दो, अभी इतनी जल्दी हम कहीं लौट थोड़ी जाएंगे, बेचने तो आए ही हैं और हैं भी इस समय मेरे पास एक दो तीन नहीं पूरी सत्तावन, फिफ्टी सेवन। हाँ बाबूजी, क्या पूछा था आपने और कितने में दी? देखो दी तो वैसे तीन तीन पैसे के हिसाब से हैं, पर आपको दो दो पैसे में ही दे दूंगा। विजय बाबू भीतर आकर दोनों रूपों दोनों रूपों में मुस्कुरा दिए। मन ही मन कहने लगे, कैसा है, देता तो सबको इसी भाव से है, पर मुझ पर उल्टा एहसान लाद रहा है। फिर बोले, तुम लोगों की झूठ बोलने की आदत होती है, देते होगे सभी को दो दो पैसे में, पर एहसान का बोझ मेरे ही ऊपर लाद रहे हो। अब मुरली वाला एकदम अप्रतिभी हो उठा, मतलब उसको ख़राब लगा। बोला, आपको क्या पता बाबूजी कि इनकी असली लागत क्या है, यह तो ग्राहकों का दस्तूर होता है कि दुकानदार चाहे हानि उठाकर चीज़ क्यों ना बेचे, पर ग्राहक यही समझते हैं। तो उसको अच्छा नहीं लगा, तो उसने बोल दिया कि आपको क्या पता ये कैसे मैं लाता हूँ, कितनी की पड़ती है, दुकानदार मुझे लूट रहा है, आप मतलब ऐसा लोगों को लगता है, आप भला काहे को विश्वास करेंगे। लेकिन सच पूछे तो बाबूजी असली दम दाम तो दो ही पैसा है, आप कहीं से दो पैसे में यह मुरली नहीं पा सकते। मैंने तो पूरी एक हज़ार बनवाई थी, तब मुझे इसका भा तब मुझे इस भाव पड़ी है। विजय बाबू बोले, अच्छा मुझे मुझ पे ज़्यादा वक्त नहीं है, जल्दी से दो दो ठो निकालो, मतलब भाई मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं है फालतू बहस करने का, तुम चुपचाप दो निकालो। अब दो मुरलियाँ लेकर विजय बाबू फिर मकान के भीतर पहुंच गए। मुरली वाला देर तक उन बच्चों के झुंड में मुरलियाँ बेचता रहा। उसके पास कई रंग की मुरलियाँ थीं। बच्चे जो रंग पसंद करते मुरली वाला उसी रंग की मुरली निकाल देता। ये बड़ी अच्छी मुरली है, तुम यही ले लो बाबू, राजा बाबू तुम्हारे लायक तो बस ये है। हाँ भैया तुमको वही देंगे, अरे ये लो, तुमको वैसी नहीं चाहिए, अरे तो ये वैसी नारंगी है, अरे ये नारंगी रंग की, अच्छा वही लो। मतलब वो बच्चों को कैसे करता था। अच्छा ले आए पैसे, अच्छा ये लो तुम्हारे लिए मैंने पहले ही से एक निकाल रखी थी, तुमको पैसे नहीं मिले, तुमने अम्मा से ठीक तरह से मांगे नहीं होंगे, धोती पकड़कर पैरों में लिपटकर अम्मा से पैसे मांगे जाते हैं बाबू, हाँ फिर जाओ अब की बार मिल जाएंगे। दो अन्नी है तो क्या हुआ, ये लो पैसे वापस ले लो, ठीक हो जाए, ठीक हो गया ना हिसाब, मिल गए पैसे, देखो मैंने तरकीब बताई। अच्छा अब तो किसी को नहीं लेना है, सब ले चुके, तुम्हारी माँ के पास पैसे नहीं है, अच्छा तुम भी ये लो, अच्छा तो अब मैं चलता हूँ। इस तरह मुरली वाला फिर आगे बढ़ जाता। मतलब वो बच्चों को बहुत ही प्यार से डील करता था, बहुत ही प्यार से। आज अपने मकान में बैठी हुई रोहिणी मुरली वाले की सारी बातें सुनती रही है। आज भी उसने अनुभव किया, बच्चों के साथ इतने प्यार से बातें करने वाला फेरी वाला पहले कभी नहीं आया। फिर वह सौदा भी कैसा सस्ता बेचता है, भला आदमी जान पड़ भला आदमी जान पड़ता, मतलब बड़ा अच्छा इंसान लगता है। समय की बात है जो बेचारा इस तरह मारा मारा फिरता है। पेट जो ना कराए सो थोड़ा, मतलब इंसान अपने पेट के लिए क्या क्या करता है, मतलब अपना पेट पालने के लिए। इसी समय मुरली वाले का क्षीण स्वर दूसरी निकट की गली में सुनाई पड़ा, बच्चों को बहलाने वाला मुरलिया वाला। रोहिणी इसे सुनकर मन ही मन कहने लगी, और स्वर कैसा मीठा है इसका। बहुत दिनों तक रोहिणी को मुरली वाले का वह मीठा स्वर और उसकी बच्चों के प्रति वह स्नेह शक्ति बातें बातें याद आती रहीं। मतलब उसका वो इतने प्यार से बात करता है, इतनी अच्छी आवाज़ है, ये उसको दिमाग में चलता रहा रोहिणी के। महीने के महीने आए और चले गए, फिर मुरली वाला नहीं आया। धीरे धीरे उसकी स्मृति भी क्षीण हो गई, मतलब ख़त्म हो गई। वो मुरली वाला भी चला गया, मतलब वो आता ही नहीं था। आठ महीने बाद सर्दी के दिन थे। रोहिणी स्नान करके मकान की छत पर चढ़कर क्या आजानुलंबित केश राशि सुखा रही थी, यानी कि बहुत लंबे अपने जो बाल थे उन्हें सुखा रही थी। इस समय नीचे की गली में सुनाई पड़ा, बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला। मतलब अब वो कुछ और बन के, इस बार वो मिठाई वाला बन के आया था। मिठाई वाले का स्वर उसके लिए परिचित था, उसकी आवाज़। झट से रोहिणी नीचे उतर आई। उस समय उसके पति मकान में नहीं थे। हाँ, उनकी वृद्धा दादी थी, मतलब उनकी दादी थी। रोहिणी उनके निकट आकर बोली, दादी चुन्नू मुन्नू के लिए मिठाई लेनी है, ज़रा कमरे में चल कर ठहराओ, मैं उधर कैसे जाऊं, कोई आता ना हो, ज़रा हटकर मैं भी चिक की ओट में बैठी रहूंगी। दादी उठकर कमरे में आकर बोली, ए मिठाई वाले इधर आना। मिठाई वाला निकट आ गया, बोला, कितनी मिठाई दूँ माँ? ये नए तरह की मिठाइयाँ हैं, रंग बिरंगी, कुछ कुछ खट्टी कुछ कुछ मीठी, जायकेदार, बड़ी देर तक मुंह में टिकती हैं, जल्दी नहीं घुलती, बच्चे बड़े चाव से इसे चूसते हैं। इन गुणों के सिवा ये खांसी भी दूर करती हैं। कितनी दूँ? चपटी गोल पहलदार गोलियां हैं, पैसे की सोलह देता हूँ, है ना, पैसे की सोलह देता हूँ, मतलब एक पैसे की सोलह देता हूँ।
दादी बोली, सोलह तो बहुत कम होती हैं, भला पच्चीस तो देते। मिठाई वाला, नहीं दादी, अधिक नहीं दे सकता, इतना भी देता हूँ, यह अब मैं तुम्हें क्या, खैर मैं अधिक ना दे सकूँगा। मतलब उसने बोला कि अरे तुम तो बड़ा कंजूस हो, सोलह क्या पच्चीस दो, है ना, तो लोग तो यार कुछ भी मांगते हैं। वो बोला नहीं नहीं दादी, मैं इससे ज़्यादा नहीं दे पाऊँगा। रोहिणी दादी के पास ही थी, बोली दादी फिर भी काफ़ी सस्ता दे रहा है, चार पैसे की ले लो, ये पैसे रहे। मतलब उसने बोला, समझ गया ना। अब मिठाई वाला मिठाइयाँ गिनने लगा, तो चार की दे दो, अच्छा पच्चीस नहीं सही बीस ही दे दो। अरे हाँ मैं बूढ़ी हुई, मोल भाव अब मुझे ज़्यादा करना आता ही नहीं। उसने बोला अब मैं बूढ़ी ज़्यादा काम करो, चुपचाप बीस दे दो। कहते हुए दादी के पोपल मुंह से ज़रा सी मुस्कुराहट फूट निकली, मतलब जो पोपली दादी थी वो थोड़ा हंस पड़ी। रोहिणी ने दादी से कहा, दादी इससे पूछो तुम इस शहर में और कभी भी आए थे या पहली बार आए हो, यहाँ के निवासी तो तुम नहीं है। अब दादी ने इस कथन को दोहराने की चेष्टा की ही थी कि मिठाई वाले ने उत्तर दिया, पहली बार नहीं और भी कई बार आ चुका हूँ। रोहिणी चिक की आड़ में से ही बोली, पहले ये मिठाई बेचते हुए आए थे या और कोई चीज़ लेकर? मिठाई वाला हर्ष, संशय और विस्मयादि भावों से डूब कर बोला, इससे पहले मुरली लेकर आया था और उससे भी पहले खिलौने लेकर। मतलब उसने अपने खुश होकर सब बता दिया। रोहिणी का अनुमान ठीक निकला। अब तो वह उससे और भी कुछ बातें पूछने के लिए अस्थिर हो उठी। वो बोली, इन व्यवसायों में भला तुम क्या तुम्हें मिलता क्या है? वह बोला, मिलता भला क्या है, यही खाने भर को मिल जाता है, कभी कभी नहीं कभी नहीं भी मिलता है, पर हाँ संतोष, धीरज और कभी-कभी असीम सुख ज़रूर मिलता है, और यही मैं चाहता भी हूँ। अच्छा सो कैसे, वो भी बताओ। अब व्यर्थ उन बातों की क्यों चर्चा करूँ, उन्हें आप जाने ही दें, उन बातों को सुनकर आपको दुखी होगा। मतलब उसने अपनी कुछ स्टोरी बताना शुरू कर रहा है। वो जब इतना बताया है तब और भी बता दो, मैं बहुत उत्सुक हूँ, तुम्हारा हर्जा ना होगा, मिठाई में और, और भी ले लूँगी, मतलब तुम्हारा टाइम ख़राब नहीं करूँगी, मिठाई में और भी ले लूँगी। अब कहानी शुरू होती है। अतिशय गंभीरता के साथ मिठाई वाले ने कहा, मैं भी अपने नगर का एक प्रतिष्ठित आदमी था। मकान, व्यवसाय, गाड़ी, घोड़े, नौकर चाकर सभी कुछ था। स्त्री थी, मतलब वाइफ थी, छोटे छोटे दो बच्चे भी थे। मेरा वह सोने का संसार था, बहुत अच्छी मेरी लाइफ थी। बाहर संपत्ति, यानी कि बाहर संपत्ति का वैभव था, पैसे अच्छे थे, भीतर सांसारिक सुख था। स्त्री सुंदर थी, मेरी प्राण थी, मतलब वो मेरी जान थी मेरी वाइफ। बच्चे ऐसे सुंदर थे जैसे सोने के सजीव खिलौने हैं। उनकी अटखेलियों के मारे घर में कोलाहल मचा रहता था, मतलब घर में शोर शराबा खुशी से मचा रहता था। समय की गति, विधाता की लीला, अब कोई नहीं है, मतलब ज़िंदगी ऐसी आगे बढ़ी कि अब कोई नहीं है। दादी प्राण निकाले नहीं निकले, इसीलिए अपने उन बच्चों की खोज में निकला हूँ। वे सब अंत में होंगे तो यहीं कहीं, आखिर कहीं ना जन्मे ही होंगे। मतलब उनकी जो वाइफ थी और उनके बच्चे, उनकी डेथ हो गई। तो उस वो मानता था कि मतलब उन्हें बच्चों से, उस आदमी को बच्चों से बहुत प्यार हो गया।
इस तरह के जीवन में कभी-कभी अपने उन बच्चों की एक झलक सी मिल जाती है। ऐसा जान पड़ता है जैसे वे इन्हीं में उछल उछल कर हंस रहे हों, खेल रहे हों। पैसों की कमी थोड़ी है, आपकी दया से पैसे तो काफ़ी हैं, जो नहीं है इस तरह उसी को पा जाता हूँ। मतलब पैसे की कमी नहीं है, जो नहीं है सुख बस वो मैं लेने आता हूँ। रोहिणी ने अब मिठाई वाले की ओर देखा, उसकी आंखें आंसुओं से तर हैं। इसी समय चुन्नू मुन्नू आ गए। रोहिणी से लिपट कर उसका आंचल पकड़कर बोले, अम्मा मिठाई मुझसे लो। ये कहकर तत्काल कागज़ की दो पुड़िया मिठाइयों से भरी मिठाई वाले ने और चुन्नू मुन्नू को दे दी। रोहिणी ने भीतर से पैसे फेंक दिए। मिठाई वाले ने पेटी उठाई और कहा, अब इस बार ये पैसे न लूँगा। दादी बोले, अरे अरे ना ना, अपने पैसे लिए जा भाई। तब तक आगे फिर सुनाई पड़ा उसी प्रकार मादक मृदुल स्वर में बच्चों को बहलाने वाला मिठाई वाला, यानी कि वो आगे जा चुका था। तो आपको कैसी लगी ये story? The story is over. सो तो नहीं गए कोई बच्चे? उठ रहे हो ना? वेरी गुड, उठ रहे हो तो कमेंट कर दो भैया हमको स्टोरी अच्छी लगी यार, इमोशनल अच्छी स्टोरी थी, आई होप आपको पसंद आई होगी, है ना। ऐसी स्टोरीज भी पढ़ते रहना चाहिए, नहीं तो एटलीस्ट सुन तो सकते ही ऑडियो बुक की तरह, है ना, वैसे ही आप सुना करो चिल मार के। तो अगर अच्छी लगी हो स्टोरी तो क्या करना है, कमेंट और लाइक ज़रूर करना वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब करो गाइज, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, सो that हम इस कम्युनिटी को बहुत जल्दी बड़ा कर सकें और बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें इस चैनल पे आपके लिए ला सकूँ मैं। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।